Welcome back to our channel AJANTI BUBU TECH. तो आज की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा जो बाथ टब है उसकी क्लीनिंग कैसे की जाती है। जैसे कि आपको एक बाथ टब बहुत गंदा दिख रहा होगा, इसमें देखिए बहुत सारे दाग हैं, तो आज हम इसकी सफाई करने की ट्रिक बताएंगे। तो चैनल पे नए तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। तो चलो वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले इसके लिए चाहिए हमें पीपी, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स। तो मैंने ये प्लास्टिक ग्लव्स ले लिए हैं क्लीनिंग के लिए, और ये है पानी, और ये बेकिंग सोडा, और नेक्स्ट हमारे पास स्पॉन्ज, आप ग्रीन पैड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, और डिटर्जेंट, विनीगर, और ये चौथी चीज़ हमारे पास है क्लोरीन। आपको दिखाता हूँ क्लोरीन टैबलेट्स। तो ये हमारे पास क्लोरीन टैबलेट्स है, इसका इस्तेमाल हम अभी नहीं करेंगे, इसका लास्ट में करेंगे। तो चलो इसमें हमने डाल लिया बेकिंग सोडा, विनीगर और डिटर्जेंट। तो अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्लोरीन टैबलेट अभी हम इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि क्लोरीन टैबलेट जो है हाइजीन के लिए इस्तेमाल होता है, जर्म्स को किल करने के लिए लास्ट में इस्तेमाल करेंगे इसका। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अभी हम इसमें अच्छे से इसको पूरे टब की इससे क्लीनिंग कर लेंगे स्पॉन्ज से, चाहे आप ग्रीन पैड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अच्छे से रगड़ के इसकी सफाई कर लेंगे। मैंने लास्ट वीडियो जो how to fit a bath tub का बनाया है उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं कि बाथ टब की फिटिंग कैसे की जाती है। तो ये होगी हमारी एक बाथ टब की क्लीनिंग पूरी। और ये जो बटन है इसकी क्लीनिंग भी करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये ब्लॉक हो जाता है। इसमें देखिए नीचे बाल वाल फंसते हैं ज़्यादातर, तो इसको आप अच्छे से बाल साफ़ कर सकते हैं और इसमें तार का इस्तेमाल भी करके आप इसे सफाई कर सकते हैं अच्छे से। तो ये ऑलमोस्ट हमारा पूरा क्लीन हो चुका है। अभी हम करेंगे इसकी धुलाई। तो ये देखिए इसकी पूरी धुलाई होगी, देखिए कितनी गंदगी लग रही है और चमक अभी आपको दिख रही होगी इसमें बाथ टब में, साइन आ रही होगी, साइनिंग कर रहा होगा थोड़ा। तो नेक्स्ट प्रोसेस है, ये देखिए गर्म पानी पे हम मिला देंगे इसमें क्लोरीन टैबलेट्स। तो क्लोरीन टैबलेट जब आप मिक्स करेंगे ना, आपको ग्लव्स पहनना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप इसके बाद आपको नहीं तो एलर्जी हो सकती है, आपके हाथ पे खुजली होने लग जाएगी, तो इसलिए आपको ये पहनना बहुत ज़रूरी है ग्लव्स। तो अभी देखिए हम इसको पूरा डाल देंगे और उसके क्लोरीन पूरा बाथ टब में डालने के बाद ये जर्म्स को और मतलब इसको हाइजीन रखने के लिए है। तो एक घंटे बाद, एक घंटे के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे क्लोरीन डाल के, इसको बंद कर देंगे और एक घंटे के लिए छोड़ देंगे क्लोरीन डाल के। तो देखिए अभी एक घंटे बाद हम इसको क्लीन करेंगे पूरा अच्छे से।
इसकी अभी पूरी क्लीनिंग हो जाएगी और उसके बाद ये बाथ टब हो जाएगा रेडी। तो मैंने एक ने और वीडियो बनाया था बाथ टब से related, how to use a bath tub, उसका आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो like share comment and subscribe जरूर करना। And thanks for watching, see you in next video.